नमस्कार। अध्ययन के अगले प्रक्रम में हम ये देखेंगे कि शोध की क्या क्या विशेषताएं होती है। तो विशेषताओं की बात की जाए तो विशेषता जैसे आपकी विशेषता, मेरी विशेषता और सबकी विशेषता। कहते हैं कोई चीज़ क्यों इम्पोर्टेंट है, हम क्यों करते हैं, तो क्यों करते हैं ये तो रीज़न है, उसकी इम्पोर्टेंस बताता है, विशेषता बताता है। ये भी एक मैटर करता है कि हम विशेषताएं देख के ही किसी चीज़ को चूज़ करते हैं। अगर कहते हैं कि ये एकदम नाकारा इंसान है तो हम उसको किसी काम में नहीं लगाना चाहते, ठीक है, किसी जिम्मेदारी वाला। जैसे ये चोर है, इसकी विशेषता है, तो हम उसको ऐसे काम में नहीं लगाएंगे जिसमें विश्वास विश, विश्वास की ज़रूरत होती है। या किसी को खाना नहीं बनाना आता तो हम क्या करते हैं, उसको जब किचन का काम होता है तो उसको नहीं लगाते। तो यहाँ पे उसकी विशेषताएं किसी चीज़ की मैटर करती हैं कि उसको हमें लेना है कि नहीं लेना, उसको चूज़ करना है चूज़ नहीं करना, उसको करना है कि नहीं करना। तो वैसे शोध की भी कुछ विशेषताएं होती हैं। अगर वो विशेषताएं शोध में न रहे तो शोध बहुत ही ब्रॉडली एकदम प्रभावित होता है और शोध शोध नहीं रह जाता, उसमें त्रुटियां बहुत आ जाती है। वैसे हंड्रेड परसेंट तो एकदम एग्जैक्ट कोई कर नहीं पाता, लेकिन हम कोशिश ये करते हैं कि उसमें जो एक्यूरेसी है उसकी बनी रहे। तो जब हम शोध की विशेषताओं की बात करेंगे तो शोध की ये कुछ प्रमुख विशेषताएँ जो मैंने एक और मैप बनाया आपके लिए स्पेशली, वो हम देखेंगे कि क्या क्या होता है। बहुत एक एक पॉइंट आपका एक एक चैप्टर है, लेकिन हम यहाँ शॉर्ट में देखेंगे कि कौन कौन सी विशेषताएं होती है, मैं उन्हें समझाने का भी प्रयास करूंगी। जैसे शोध की आपकी पहली जो विशेषताएं होती विशेषता होती है वो होती है नियोजित। जो आपका नियोजन होता है शोध में वो बहुत इंपॉर्टेंट है। नियोजन मतलब क्या, योजना बनाना। अच्छा, योजना बनाने में क्या करेंगे आप ध्यान दीजिएगा, आगे की चीज़ें आएंगी। जैसे योजना बनाना मतलब शोध का अभिकल्प बनाना, कैसे शोध करना है, किसके ऊपर करना है, कितना सैंपल लेना है, प्रतिदर्श लेना है, कौन सा उपकरण यूज़ करना है। तो हम जब तक नियोजन नहीं बनाएंगे तो शोध शोध नहीं रह जाएगा। तो यहाँ शोध की सबसे प्रमुख विशेषता होती है कि इसमें नियोजन होना चाहिए। तो नियोजन इसकी बहुत ही प्रमुख विशेषताएं होती है। पहला हमने देख लिया कि नियोजन जो होता है ये बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता शोध की होती है। दूसरा पॉइंट है वैज्ञानिकता। तो ये जानते हैं कि शोध की विधि ही वैज्ञानिक होती है, अर्थात जो शोध हम करते हैं उसकी विधि क्या होती है, वैज्ञानिक होती है। अगर ये वैज्ञानिक न रहे, वैज्ञानिकता मतलब सुव्यवस्थित, सुसंगठित, क्रमबद्ध, टेस्टेबल, मतलब जिसका परीक्षण कर सके, क्योंकि विज्ञान में कोई चीज़ स्थिर नहीं है, हम हमेशा परीक्षण करते रहते हैं, उस चेंज होता रहता है। वही गुण आपके शोध में भी होना चाहिए। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है आपके शोध की। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता होती है वो सामान्यकरण। जैसे हमने टेस्ट किया, कोई समस्या ली और उसका निष्कर्ष निकाल दिया, आंसर निकाल दिया, लेकिन उसको सामान्यीकृत नहीं कर सकते। तो जब तक हम उसको सब पे लागू नहीं कर सकते या जो जनसंख्या ली उस पर लागू नहीं कर सकते, वो शोध किसी अर्थ का नहीं रहता। तो इसकी ये तीसरी प्रमुख आपकी विशेषता होती है कि शोध ऐसा हो जिसमें सामान्यीकरण रिजल्ट का, परिणाम का किया जा सके। नेक्स्ट आपकी जो विशेषता होती है व्याख्यात्मकता। आप कहेंगे व्याख्या करना, इंटरप्रिटेबल, मतलब किस कोई जो आपके रिजल्ट है वो व्याख्यात्मक हो। अब व्याख्या किसके परिप्रेक्ष्य में करेंगे, कहेंगे ये बच्चा पढ़ने में कैसा है, तो हम देखते हैं कि हमने एक मानक बनाया होता है कि ये first division, second division, third division, या ये फर्स्ट कक्षा, सेकंड जो आपकी क्लास है, थर्ड क्लास। तो ऐसे क्या होता है कि हम मानकों के सापेक्ष किसी चीज़ की व्याख्या करते हैं। जैसे जो प्रमुख मानक होते हैं, जैसे आयु मानक, एज कौन सी एज का है, कक्षा मानक, कक्षा मतलब किस कक्षा का, शतांशी मानक वो आप जानते ही हैं, और प्रमापी प्रमापीकृत मानक भी आप जानते हैं। तो इस मानकों के सापेक्ष हम रिजल्ट की व्याख्या कर सकें। अगर व्याख्या नहीं कर सकते तो रिजल्ट आके क्या किया आपने, आपने परिकल्पना की पुष्टि कर दी, लेकिन आप उसकी व्याख्या ही नहीं कर पाए तो वो चीज़ें यूज़ कैसे होंगी। तो उस शोध ऐसा हो जिसके जिसके अंदर व्याख्यात्मकता अवश्य होनी चाहिए। किसके सापेक्ष? मानकों के सापेक्ष। नेक्स्ट है आपका विश्वसनीयता। तो इस पे एक वीडियो आपका बना हुआ है, आप उसको बहुत ही अच्छे से अध्ययन कर लीजिएगा। तो विश्वसनीयता क्या होती है, कोई इंसान विश्वसनीय है कि नहीं, कि उसको वो, जैसे मैंने कहा चोर है तो उसको कभी तिजोरी की चाबी नहीं दी जाएगी। तो अगर कोई ऐसा पर्सन है या ऐसी कोई प्रक्रिया है जो बार बार वही रिजल्ट दे, जैसे खाना बनाने किसी किचन में भेज दे तो अच्छा खाना बनाए, दोबारा भेजे तो भी अच्छा खाना बनाए, लगभग अच्छा, फिर तीन बार, तो कहेंगे खाना बनाने के मामले में वो चीज़ें क्या है, विश्वसनीय है। वैसे ही आपकी विश्वसनीयता शोध में भी होती है, मतलब बार बार अलग अलग आपके जो परीक्षण किए जाएं उसमें लगभग समान अगर वो रिजल्ट देता है उस परिस्थिति में, उस सेम परिस्थिति में सेम आपका रिजल्ट देता है, तो उसको कहेंगे कि शोध विश्वसनीय है। आप इस पे वीडियो देख लीजिएगा, इसको निकालने की मैंने विधियां भी बताई हुई हैं, विश्वसनीयता क्या है, क्यों ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें मैंने बताई हुई है, तो आप उसको बहुत अच्छे से अध्ययन कर लीजिएगा। फिर आपका है क्या, वैधता। वैधता क्या होती है? वैधता कहते हैं वैलिडिटी, मतलब आपके फ़ोन की वैलिडिटी, आपकी वैलिडिटी, आपके काम करने की वैलिडिटी, आपके सोचने समझने पढ़ने की वैलिडिटी, बहुत सारी वैलिडिटी, मतलब किस चीज़, वह सीमा जिसके लिए उसका निर्माण किया गया हो। जैसे पंद्रह तारीख को आपका टैरिफ खत्म हो जाएगा तो उसके बाद फ़ोन इनकमिंग आपका बंद हो जाएगा या आउटगोइंग बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे वैलिडिटी होती है कि जिस चीज़ का जिस लिए निर्माण किया जाए वो वही चीज़ नापे। जैसे आप I Q test कर रहे हैं और उसमें घुसेड़ दिए मैथ, तो तो मैथ मान लो बच्चे को नहीं आता तो I Q थोड़ी कमज़ोर हो जाएगी। तो मैथ का करेगा तो मैथ के क्वेश्चन डालेगा, आप I Q कर रहे हैं तो I Q के क्वेश्चन डालिए। तो अगर I Q के ही क्वेश्चन अगर आपने डाले तो वो क्या है आपका वैध है। अब नेक्स्ट हम देखेंगे क्या, वस्तुनिष्ठता। वस्तुनिष्ठ जैसे प्रश्न वैसे आपकी वस्तुनिष्ठता, अर्थात किसी अन्य का परिस्थिति का कोई प्रभाव न पड़े। जैसे जो मा, मापन करता है या देखने वाला ऑब्जर्वर, उसकी अपने पूर्वाग्रह अपनी चीज़ें ना इफेक्ट करे। जैसे मैंने आपको बताया था प्रश्नों के प्रकार में वस्तुनिष्ठ और व्यक्तिनिष्ठ प्रश्न। तो वस्तुनिष्ठ में अगर चार ऑप्शन है तो तुक्के से भी अगर एक ऑप्शन उसने सही कर दिया और वो सही है तो आप उसका नंबर नहीं काट सकते, चाहे आपको कितनी गर्मी लगे, चाहे कुछ भी हो।
चाहे आपका दुश्मन ही हो। तो मतलब किसी भी परिस्थिति में अन्य किसी बाह्य कारक का जब बिल्कुल प्रभाव न पड़े तो वो चीज़ें आपकी वस्तुनिष्ठ होती हैं। तो यहाँ वस्तुनिष्ठता भी शोध का बहुत ही महत्वपूर्ण आपकी शोध की विशेषता है। गुणात्मकता, परिणाम परिमाणात्मकता, तो देखिए गुणात्मक और परिमाणात्मक जो होता है वो आपको पता है कि क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव ये शोध के अंदर होना चाहिए कि या तो इवन वो गुणात्मक आपका ऑब्जर्वेशन का जैसे ऐतिहासिक शोध हो गए, या मात्रात्मक जैसे आपके क्वांटिटेटिव रिसर्च हो गए डिस्क्रिप्टिव में। तो यहाँ पे ये गुण ज़रूर होना चाहिए कि शोध जो है आपका इन विशेषताओं को शो करे। नेक्स्ट जो आपका है नवीनता, तो नवीनता ज़रूर होनी चाहिए कि आप एक ही प्रॉब्लम उठा के बार बार उस पर रिसर्च किए जा रहे हैं, वही रिजल्ट लिए जा रहे हैं। तो अगर आप एक ही टॉपिक पे करिए ये प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब भी करिए नया रिजल्ट कुछ दीजिए, सेम रिजल्ट ले रहे हैं, आपका कार्य करना उस पर इन्वेस्टमेंट हर चीज़ बेकार हो रही है। तो अर्थात शोध में नवीनता अवश्य होनी चाहिए, जो आपके रिजल्ट मिले उसमें कुछ ना कुछ नवीनता अवश्य होनी चाहिए। इसके ना ईमानदारी बहुत ही ज़्यादा आपके ज़रूरी है, क्योंकि ईमानदार अगर आप शोध के प्रति नहीं होंगे, अगर शोध में ईमानदारी नहीं होती तो क्या होता है वो पक्षपात करने लगता है। तो किसी के जैसे आप महिला हैं तो महिलाओं के प्रति ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दिखा रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि वो हो, तो आप ईमानदार नहीं तो वो गलत रिजल्ट गलत मैसेज ले जाएगा। तो शोध में ईमानदारी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर है तार्किकता, तो तार्किकता मतलब रीजनिंग उसमें अवश्य होनी चाहिए, तर्क होना चाहिए कि हाँ ये चीज़ें हुई कि उसके कोई न कोई रीज़न होना चाहिए किसी भी घटना के पीछे। इसके अलावा आपका है गहनता, तो ऐसा ही नहीं कि आप ऊपरी ऊपरी कुछ भी अध्ययन कर लें, कोई भी चीज़ अध्ययन करते तो डीपली अध्ययन कर, जैसे आप विश्लेषण करते हैं, इसलिए यहाँ गहनता बहुत महत्वपूर्ण है। अगर देखा जाए तो इसके लिए आपको देखना चाहिए शोधकर्ता जो उसके अंदर धैर्य बहुत होना चाहिए। जैसे कि बल बिल्ली को निन्यानवे बार अट्ठानवे बार उन्होंने थॉर्नडाइक ने किया तब जाके उसने सीखा, तो उतना धैर्य था। एडिसन ने जब बनाया तो फिर कई बार किया, बहुत जब बल्ब जला कितनी बार नहीं जला, उसके बाद जला, तो धैर्य अगर नहीं रहेगा तो शोध नहीं कर सकते। तो शोधकर्ता और शोध दोनों की अपनी अपनी विशेषताएं होती हैं, उनको ध्यान में रख के ही शोध किया जाता है।